पीए मोधी विदेश मंत्री स्जेश शंकर और नसे धोबाल से मिले अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉंपियो दिपक्षिय रक्षा से जुड़े मसलों समेट कई मुद्धों पर वुई पाची इस बैचक में G20 में होने वारी डॉनल्ड ट्रम्प और नरेंदर मोधी की मुलाकात का एजेंडा तैह होगा भारत आतंकवाद इरान और एंटी मिसायल सिस्टम S-400 पर अपनी राय अमेरिका को बताएगा अमेरिका का रूस से S-400 खरीदने की भारत की कोशिशों का विरोध कर रहा है और भारत का प्रतिबंद की धंकी भी दे रहा है इंडोनेशियों और तुर्की समेथ दूसरे प्रमुख तेशों के प्रमुखों को भी अलग-अलग बैठकों में साधने की कोशिश करेंगे इसके अलावा चीन, रूस और भारत की बीच एक द्वी त्रिपक्षिये बैठक भी होगी प्रधानमंत्री बनने के बार मोधी की ट्रम से पहली मुलाकात होगी 28 और 29 जून तक चलने वाली G20 शिखर सम्मेलन पर मोधी ट्रम के बीच द्वीपक्षिये संबंधों से लेकर शेत्री कमिटी के कई अहम मुद्दे पर विचार होगा लोगसभा चुनाफ के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने केदानात के जिस गुफा में ध्यान लगाया था उसकी ऑनलाइन बुकिंग शुरू हो गई है पीए मोधी के हाँ ध्यान लगाने से श्रधालो की बीच इस गुफा को लेकर क्रेज कितना बढ़ गया है इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि बुकिंग शुरू होते ही अगले 10 दिनों में 9 रों नौगुना बढ़ गई हालात ये है कि अब 10 दिन से पहले गुफा की उपलब्दा नहीं होगी केदानात गुफा की 1500 रुपे का ऑनलाइन भुक्तान कर श्रधालो एक दिन का स्लॉट बुक कर सकते हैं इसके साथ यात्रा के दौरान गुप्त काशियों और केदानात में चिकितसा परिक्षा होती है इसके बाद ही गुफा में ठहने की अनुमती दी जाती है लोग सभच रुनाव मिली हार के बाद से राहूल गांधी कॉंग्रस अध्यक्षपद से इस्तिफा देने पर अड़े हैं आज एक बार फिर से कॉंग्रस सांसदों की बैठक में राहूल ने अध्यक्षपद पर बने रहने से इनकार कर दिया कॉंग्रस सांसर शशीथ हरूर और मनीष तिवारी ने राहूल को अध्यक्ष बने रहने के पक्षमें तरक दिया लेकिन राहूल फिर भी हार की नयतिक दिम्यदारी अपनी मांते हुए अध्यक्ष नहीं बने रहने का फैसला दोहराए जमुकश्मीर के द्राल में आतंकियों से मुढ़ेर स्रक्षबलों ने 2-3 आतंकियों को घेरा दोनों और से फारिंग जारी द्राल के बनक्षेत्र में बुद्वालतर के स्रक्षबलों ने 2-3 आतंकियों को घेर लिया दोनों और से फारिंग हो रही है स्ट्रक्षेवलों ने आसपास के इलाके में सर्च उपरेशन भी शुरू कर दिया है सत्ता जाने के बाद मुश्किल में पूर्व सीएम चंद्रबाबु नाइडू आधी रात में घर पर चली जेसीबी आंद्रुप्रदेश की सरकार ने दिये थे आदेश इसका निर्मान एन चंद्रबाबु नाइडू के नितरत हुमें पूर्व सरकार की ओर से किया गया प्रजावेदिका का निर्मान सरकार ने अंध्रप्रदेश राजधानी क्षेत्र विकास प्राथिकरन के जरीये ततकालीन मुख्यमंद्री आवास के एक विस्तार के रूप में किया इससे पहले चंद्रबावु नाइडु ने प्रग्या वेदिका विपक्ष के नेता का सरकारी आवास घोशित करने की मांग की थी लेकिन सीएम जगन मोहन रेडी ने मांग को ठुकरा दिया दिली के नेरेला में व्यापारी से लूट पाट के जाने का मामला सामने आया है जहां बाइस सबार दो बद माश्रों ने व्यापारी को गोली मार कर 18 लाख रुपे इससे भरा बैग लूट लिया वहीं लूट पाट की इस से पूरी घटना को CCTV कैमरे में देखा जा सकता है पाट करेंगे और उनके साथ जहु कश्मीर के वर्तमान सुरक्षा संबंधित सितियों पर चर्चा करेंगे सोनिपत में खेत में काम करने और पश्चुओं को पानी पिलाने से मना करना दलत यूवक पर भारी पड़ गया मना करने के बाद उसकी बे रहनी से पिचाई की गए दबंगो ने केवल पिचाई की बलकी पीड़ यूवक को अर्धनंग कर हर्यानवी गाने पटांस करने पर मज़़ूर किया मामला सोनीपत के गन और कजबे के एक गाउं का है करीब एक माबाद वीडियो वारल हुआ तो अब मामला दर्ज हुआ है पीड़ित के परिजनों ने दिल्ली से उसका लड़का घर आया था जहां गाउं के ही जितेंद्र और मोहित नाम के दो यूवक जबर्दस्ती अपने खेतों में काम कराने और पश्वों के देखरेक करने का दबाब बना रहे थे वारल हुए दो वीडियो में से एक में आरोपी लाठी से पीड़ित को पिटाई करते नजर आ रहा है वहीं दूसरे वीडियो में उसे अर्ध नंग्न हालत में हर्याणवी गाने पर डांस करवा रहे हैं मध्यप्रदेश के नरसिंगपूर में फिर मानफ्ता को शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया है जहां एक मासून से तरंदगी की वार्दात को अंजाम देकर दरिंदे उसे जंगल में फेक फरात हो गया ये वाक्या उस वक्त का था जब बच्ची अपने परिजन के साथ घर में सो रही थी और खात लगाए पर दरिंदे उसे उठा कर सुनसान जगा पर ले गए घर में बच्ची को ना देख परिजनों ने गुंस्षुदगी की का मामला दर्ज कराने गए पुलिस तर्मचारिय से ये बात कहीं बहीं आसुबा बच्ची को कुछ इस्थानी लोगों ने बेहोशी की हालत में अस्पताल में भर्ती कराया जहां उसकी गंभीर हालत को देखते वे जबलपूर रेफर कर दिया गया एस्पी ने मामले को गंभीरता से लेते वे प्रधान आरफशक को सस्पेंट कर दिया और पुलिस आरोपी दरिंदो की खोज में चुट गई है जारखन मॉब लिंचिंग में मारे गए तबरेज अंसारी पर राहूल गांधी ने ट्वीट किया कहा पीच पीच गर हत्या करना मानफता पर धबा हैरान कर देने वाली खामोशी है सक्ता सीनों की बिहार में चमकी बुखार का कहर अभी भी जारी है मुजपफरपूर में आज भी चमकी बुखार से एक बच्ची की मौत हो गई इसके साथ ही मुजपफरपूर में अब तक चमकी बुखार से 132 बच्चों की मौत हो चुकी है SKMCH में 121 और केजी वाल अस्पताल में 11 बच्चों की मौत हुई है वहीं पूरे बिहार में अब तक 183 बच्चों की दिमागी बुखार से मौत हो चुकी है चबकी बुखार की वजहों को लेकर सिती अभी तक साथ नहीं हो पाई है परन्तु जानकारों का कहना है कि इसका मुख्य कारण को पोशन, तापमान और बातवरन में अधिक नमी है यूपी के बस्ती में राम जान की माल पर भीशन सड़क हाथसा एक वेकाबू ट्राक्टर ने दो मोटर साइकलों में जोरदार टकर मारती टकर इतनी जोरदार थी कि चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई और दो हालत की हालत कमधीर बताई जा रही है वही मौत से गुस्ताई लोगों ने ट्राक्टर चाला को पेर से बान कर जम कर पिटाई की घटना बस्ती के कलवारी थाना क्शेत्र की हैं बतारे कि दोनों बाइक पर छे लोग सवार थे उतरप्रदेश के गाजियाबाद के क्रॉसिंग रिपब्लिक के एक सोसाइटी में कार को अंदर जाने से रोकने पर गार्ड से मारपीड का मामला सामने आया है सोसाइटी गेट के पास बने गार्ड रूम में तब तोर पोड के मामले मुख्यारोपी के पुलिस ने घुरबतार कर लिया गाजियाबाद की विजयनगर थाना क्षेत्र के क्रॉसिंग रिपब्लिक की सोसाइटी में 23 जून की रात को बाहरी गाड़ी को गार्ड ने अंदर जाने से रोका गुसायकार सवार अपने साथ साथ आच यूगकू को रेकर सोसाइटी में पहुंचे और गार्ड की जम कर पिटाई की साथी वहां लगे बैरियर को शीशे भी तोड़ दिये पराली नहीं बनेगी गले की फार्स भारत और अमेरिका मिलकर करेंगे शोर पराली को धर्ती में गलाने के साथ साथ पश्यों के चारे में इस्तिमाल करने के लाइक बनाया जाएगा इरान और अमेरिका की बीच संघर्ष रोतनाथ की सिति के कच्छे तेल की मांग में गरावट आयरसी टीसी का खास प्लैंग गर्मियों में दे रहा है दाजलिंग के लिए स्पेशल टूर पैकेज मारूती की स्विफ्ट बनी बेस्ट सेलिंग कार टॉप टेल लिस्ट में मारूती सुजुकी के आठ मॉडल्स को मिली जगा चीन से व्यापार समेट रही कम्पनियों को भारत इंसेंटिव दे कर लुभा सकता है वल्ड कप में छटी जीत के साथ सेमी फाइनल में पहुँची आस्ट्रेलिया टीम इंग्लाइन को 64 रनों से हराया आस्ट्रेलिया ने पहले बल्ले बाजी करते वे 285 रन बनाये थे जवाब में इंग्लाइन की टीम ने 221 रनों पर धेर हुगे इंग्लाइन के लिए अंतिम चार में पहुँचने का रास्ता मुश्किल हो गया है सेमी फाइनल में जाने के लिए इंग्लाइन को अब अपने बाकी के बचे दोनों मैच जीतने ही होंगे अक्षे खुमार की हीरोईन और खत्रों के खिलाडी फोर की विनर रही आर्टी चाबड़िया शादी के बंधन में बन गई दुलहन के जोड़े में तस्वीर बारल बॉलिवुड के किंग खान शारुख खान अपने करियर में 27 साल के हो गया इसी खुशी में ट्विटर पर 27 गोलिन इयर सोफ एसार के ट्रेंट किया लोग शारुख को अपना प्यार भेज रहे हैं बॉलिवोड एक्टर सोनु सूथ का एक वीडियो सोशल मीडिया पर जब कर वारल हो रहा है इस जब वीडियो में सोनु अपने पापा का स्कूटर चलाते नज़र आ रहे हैं टीवी का पॉपुलर डांस रियालिटी शोर डांस दिवाने टू में साथ नज़र आएंगे माधुरी और कोविंदा माधुरी ने किशेर की तस्वीरे अनिल कपूर की पती सुनीता कपूर ने सोशल मीडिया पर थ्रोबैक तस्वीरे शेर की बोनी कपूर, श्री देवी, सुनीता कपूर, अनिल कपूर, संजे कपूर और महीव कपूर साथ नज़र आ रहे हैं विरेशी दोस्तों के साथ पार्टी करने के बाद ट्रोल हुई शारुख खान की बेटी सुहाना ट्रोलर्स ने लगाया इसलाम की तौहील का आरोग रोमांटिक हॉलिडे पर निकले अर्जुन और मलाई का एरपोर्ट पर हुए साथ में स्पॉट बविता कपूर ने इंगलाइंड में जॉइन किया करीना और करीश्मा कपूर को इन दिनों कपूर सिस्टर्स इंगलाइंड में हॉलिडे मना रही है